Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है। डेली प्रैक्टिस के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, तो भाई प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती। सो, आज हम क्या करेंगे, हम इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड्स जानेंगे। हमने ग्लोब के बारे में पढ़ा तो हमें पता चला ना ग्लोब क्या होता है, कैसा दिखता है। ग्लोब अर्थ का एक मिनिएचर फॉर्म होता है, एक मिनी फॉर्म होता है। याद है किस किस को, याद है कि नहीं है? दिख रहा है, ये हमारे अर्थ का मिनी फॉर्म होता है। हमने ग्लोब के साइजेस, शेप के बारे में जाना कि अलग अलग शेप साइजेस में हमें क्या मिलता है, ग्लोब्स अवेलेबल रहते हैं। उसमें जो कंट्री, ओशंस एंड साथ में कॉन्टिनेंट्स हैं, वो भी एग्जैक्ट वैसे ही साइज में हमें मतलब इंफॉर्मेशन उनकी अवेलेबल है। चलिए, हमने एक्सिस के बारे में जाना कि अर्थ में रियल में कोई ऐसी नीडल नहीं है जो हम ग्लोब में देखते हैं। ग्लोब में एक नीडल होती है जिसके थ्रू हम रोटेट करते हैं ग्लोब को, बट अर्थ में ऐसी कोई भी क्या नीडल नहीं है। अर्थ अपने एक्सिस पे खुद ही मूव करता है वेस्ट टू ईस्ट, तो हम क्या कर सकते हैं, ग्लोब को रोटेट भी कर सकते हैं। देन हमने क्या जाना कुछ लाइंस के बारे में, लाइंस हमने लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड लाइंस के बारे में जाना। ज्यादा करके एंड एंड में अगर आपको याद हो हम लैटिट्यूड्स को समझ रहे थे कि भाई जो नॉर्थ के लैटिट्यूड और साउथ के लैटिट्यूड्स। तो आज हम क्या पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट पैरेलल्स, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं पैरेलल किसके, लैटिट्यूड्स के, तो देखते हैं। उससे पहले आपको क्या करना है, उससे पहले आपको भाई कॉमेंट कर देना है और शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स को कि भाई इंपॉर्टेंट टॉपिक में ही आ गया, यहाँ पे हेडिंग ही आ गई इंपॉर्टेंट, तो आपको क्या कर देना है भाई, शेयर कर देना ताकि वो भी आके सेशन देखे और लाइक कर देना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, सो ये हमारे इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड है, है ना। हमने क्या समझा था, हमने देखा था, पहले इसको समझते हैं पुराना जो याद हो आपको, हमने देखा था ना इक्वेटर था, ये इक्वेटर है जो जीरो डिग्री पे रहता है। क्या यहाँ जीरो डिग्री पे है? हाँ, यहाँ जीरो डिग्री लिखा है, जीरो डिग्री पे हमारा इक्वेटर है। ये जो है ना इक्वेटर, इक्वेटर की जो लाइन है जीरो डिग्री पे, ठीक है। अब हमने देखा था जो इक्वेटर के ऊपर के जो भी लैटिट्यूड्स है, ऐसे लाइंस जा रही है, अभी इनको मत देखो, अभी ऐसे ऐसे लाइंस हमने देखी थी ना जो जा रही थी, इस टाइप की लाइन्स जा रही थी, कुछ ऐसे यहाँ पे जा रही थी, उनकी हमने डिग्रीज देखी थी। तो हम क्या डिनोट कर रहे थे उनको, हम कैसे डिनोट कर रहे थे, हम जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ डिनोट करेंगे कि फिफ्टीन डिग्री, क्या हम इसको नॉर्थ बोलेंगे या साउथ बोलेंगे? नॉर्थ साइड है ना, नॉर्थ है तो नॉर्थ बोलेंगे, यहाँ साउथ है तो इसको क्या बोलेंगे हम, फिफ्टीन डिग्री नॉर्थ। अगर हमें यहाँ ऊपर जा, यहाँ जाना है तो अब इसको क्या बोलेंगे हम, इसे बोलेंगे फिफ्टीन डिग्री साउथ। क्या मैं गलत बोल रही हूँ?
क्या मैं गलत बोल रही हूँ? नहीं ना, मैं सही बोल रही हूँ ना। तो मतलब हमने पहले ही समझा था कि इक्वेटर की लाइन के ऊपर जो ऊपर का पोर्शन है वो नॉर्थ हो जाता है, जो नीचे का पोर्शन है वो साउथ हो जाता है। डिनोट कैसे करते हैं हम डिग्रीज को? नॉर्थ और साउथ में, जैसे 15 degree north, 20 degree north, 30 degree north, ऐसे ही 15 degree south, 30 degree south, 45 degree south. आगे समझ में? अब पुराना याद आया, अब आगे इसे देखते हैं, ठीक है। अब आगे इसे देखते हैं क्या लिखा है यहाँ पे। Besides the equator 0 degree, the North Pole 90 degree north and the South Pole 90 degree S. There are four important parallels of latitude. मतलब जो हमने समझा, हमने क्या समझा, हम तो ये देख ही रहे हैं कि भाई हाँ ये इक्वेटर है 0 डिग्री पे, ये हमने नॉर्थ साइड देख रहे हैं, हमने साउथ की डिग्री देखी, मतलब यहाँ पे 90 डिग्री यहाँ देख लिया, 90 डिग्री नॉर्थ साइड का हमने यहाँ पे देख लिया, तो ये तो हमें पता है। बट इसके कारण, इसके अलावा अदर देन दैट हमें और भी फोर इंपॉर्टेंट latitudes पता होना चाहिए। latitudes कैसी लाइन होती है? latitudes जो होती है हॉरिजॉन्टल लाइन, जो समझो लेटी हुई है। हॉरिजॉन्टल लाइन को हम क्या बोलते हैं? हॉरिजॉन्टल लाइन को हम latitudes बोलते हैं। तो हमने हॉरिजॉन्टल लाइन में पहले इक्वेटर देखा था कि नहीं देखा था? हाँ जी बिल्कुल देखा था। देन हमने देखा था नॉर्थ 90 डिग्री साइड में हमने नॉर्थ का देखा था, देन हमने 90 डिग्री साउथ में हमने साउथ का देखा था। आया समझ में? अब समझते हैं कौन से हैं जो फोर इंपॉर्टेंट है और वाकई में इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए, इसको अच्छे से समझना। Tropic of Cancer 20 degree and half north, मतलब 20 degree and half north in the northern hemisphere, मतलब आप ये समझ लीजिए two twenty three point five, twenty degree and half north, twenty three degree half and north. ये क्या है? ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। क्या बोलेंगे इसको? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। देख लेते हैं यहाँ पे, ये जो जा रहा है ना, ये ये हमारा है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, है कि नहीं है? ठीक है भाई। अब आप इसकी डिग्री देखिए, ये है twenty three, twenty three point five कह लीजिए या ट्वेंटी थ्री हाफ नॉर्थ, ठीक है, twenty three degree half north, twenty three and half degree north, ये बोल लीजिए। हाँ, इसका सही बोलने का तरीका ये होगा ट्वेंटी थ्री हाफ डिग्री नॉर्थ। ये है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, दिख रहा है। ये एक आपका इंपॉर्टेंट क्या है, पैरेलल ऑफ लैटिट्यूड है। पैरेलल ऑफ लैटिट्यूड है एक इंपॉर्टेंट। कहाँ मिलेगा ये आपको? ऑब्वियसली ये नॉर्थ डायरेक्शन है, हाँ जी नॉर्थ डायरेक्शन है, इक्वेटर से ऊपर ये सारा नॉर्थ है। ये हमारे इक्वेटर को मैं एक डिवाइड ही कर देती हूँ। इक्वेटर को हम क्या कर देते हैं, ग्रीन से एक अलग ही वो कर देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाएगा, वरना आप डॉट एकदम से नहीं ध्यान देंगे। तो ये पूरा हमारा इक्वेटर है। इक्वेटर के ऊपर क्या हमारा नॉर्थ है? जी हाँ बिल्कुल नॉर्थ है। तो ये क्या है? ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ठीक है। तो कहाँ मिल रहा है हमें? नॉर्थ साइड में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? हाँ जी बिल्कुल हमें नॉर्थ साइड में मिल रहा है। अब देखते हैं आगे क्या है। Tropic of Capricorn 23 half degree south in the southern hemisphere. अब हमें ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न देखना है, कहाँ है? कहीं किसी को दिख रहा है क्या? किसी को दिख रहा है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न? हाँ जी बिल्कुल दिख रहा है।
कहाँ है? ये है, ये है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। अभी कहाँ है ये जगह, क्या दिख रही है? ये 23 हाफ डिग्री साउथ। क्यों कह रहे हैं हम साउथ? क्योंकि ये जो एरिया है इक्वेटर के नीचे का, ये सारा साउथ है। ये जो एरिया है इक्वेटर के नीचे का, ये हमारा साउथ है, इसलिए हम इसे कह रहे हैं 23 हाफ डिग्री साउथ। जैसे वो नॉर्थ था, नीचे साउथ है, ये हमने डिग्री पहले ही देख ली थी, लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था। जिसको याद होगा बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, जिसने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो बिल्कुल टेंशन की बात नहीं है, आप पुरानी वीडियो देखो, मतलब जो इससे पहले की क्लास थी उसको देख के आपको समझ में आएगा ना, तो आपको और ईजिली चीजें समझ में आएगी। तो क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न बोलते हैं, जो हमें सदर्न हेमिस्फीयर में मिलता है। इसकी इंपॉर्टेंस अभी हमें बाद में समझ में आएगी। अभी आप सोच रहे हैं कि ये पढ़ने की क्या जरूरत है, बट इसकी इंपॉर्टेंस हमें बाद में आगे चल के चैप्टर में पता चलेगी। अब क्या है, एक आर्कटिक सर्कल है जो हमें मिलेगा 66 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ में, इक्वेटर के नॉर्थ में आर्कटिक सर्कल। इसको अब करते हैं हम कौन से कलर से, इस कलर से कर लेते हैं, चलो। तो ये है आर्कटिक सर्कल, ये आर्कटिक सर्कल है। ये कहाँ मिल रहा है हमें, मैं जानबूझ के इसे बाहर निकाल के इसको इतना बड़ा बना रही हूँ ताकि आपको समझ में आए। ये है हमारा 66 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ। क्यों है नॉर्थ? क्योंकि ऊपर साइड है तो नॉर्थ ही होगा ना, इक्वेटर के ऊपर वाला पोर्शन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। तो यहाँ पे हमें क्या मिलता है, आर्कटिक सर्कल मिलता है, ठीक है। अब क्या है last, Antarctic circle. Antarctic circle हमें कहाँ मिलेगा, एट 66 एंड हाफ डिग्री साउथ। ये है, ये 66 एंड हाफ डिग्री साउथ में हमें क्या मिल रहा है, हमें अंटार्कटिक सर्कल मिल रहा है। क्या हमें मिल रहा है? हाँ जी बिल्कुल मिल रहा है। आया समझ में? अब देखते हैं, अब ये जो बना लिया इसको पूरा देखते हैं। हमें ये कहा है कि इक्वेटर भी एक पैरेलल लाइन है, हाँ है, अर्थ को डिवाइड कर रही है, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा फोर अदर इंपॉर्टेंट पैरेलल लाइन है। पहली से शुरू करते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो हमें नॉर्थ में मिल रही है, क्योंकि इक्वेटर के ऊपर पोर्शन में ऊपर क्या है नॉर्थ, नीचे साउथ, तो इसलिए हम इसको कैसे डिनोट करेंगे, इसे हम 23 डिग्री, हाँ, मतलब 23, अ, 23 हाफ डिग्री नॉर्थ करके हम इसे डिनोट करेंगे। ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हो गया। अब एक साउथ में एक और लाइन जा रही थी, एक और लैटिट्यूड था जिसको बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, जो साउथ में क्यों है, क्योंकि इक्वेटर के नीचे पूरा साउथ ही तो है, सदर्न हेमिस्फीयर है, तो इसको क्या डिनोट करेंगे हम, इसको बोलेंगे 23 हाफ डिग्री साउथ, ऐसे हम डिनोट करते हैं। देन एक और लाइन थी, हमने आर्कटिक सर्कल की देखी थी, जिसको हम क्या डिनोट कर रहे थे, नॉर्थ करके। क्यों? क्योंकि भाई ये ऊपर पोर्शन में नॉर्थ साइड में, तो 66 हाफ डिग्री नॉर्थ में, ठीक है। अब हमने एक और लाइन देखी थी, हमने देखी थी यहाँ पे अंटार्कटिक सर्कल की लाइन, जिसे 66 हाफ डिग्री साउथ में, क्यों? क्योंकि साउथ में। अब आप ये बोल रहे होंगे डिग्री कैसे हो रही है 23, अ, 23 या 66, ये समझ में नहीं आ रहा है। ऐसा इसलिए देखिए, इनको पूरा हटा दूं, चलो पूरा हटाते हैं।
ये आपको दिख रहा है ये जीरो है, ये हमारा जीरो डिग्री है कि नहीं? हाँ ये दिख गया हमारा जीरो डिग्री है, ठीक है। अब ये जीरो डिग्री है तो जीरो से अब उठते उठते ये वन होगा, है ना। यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे वन होगा, ऐसे टू होगा, थ्री, ऐसे करते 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 ये ये क्या हो गया, ये ट्वेंटी थ्री एंड हाफ पहुंचा, ठीक है। फिर यहाँ पे ऐसे ऐसे करते करते और बढ़ते बढ़ते थर्टी थ्री, थर्टी फोर ऐसे बढ़ते बढ़ते यहाँ पे सिक्सटी सिक्स एंड हाफ पहुंच गया। तो ऐसे बढ़ रही हैं डिग्रीज, ठीक है। फिर यहाँ आते आते, यहाँ आते आते फाइनली नॉर्थ पोल कहाँ है हमारा, 90 डिग्री पे। क्या नॉर्थ पोल हमारा 90 डिग्री पे हमने पढ़ा था, इसको येलो से यहाँ लिखते हैं, यहाँ दिखेगा। हाँ हमारा जो नॉर्थ पोल है 90 डिग्री में था, याद आया कुछ? 90 डिग्री पे हमारा नॉर्थ पोल था। इवन यहाँ भी लिखा है कि इक्वेटर जीरो पे है, नॉर्थ पोल 90 डिग्री नॉर्थ पे, नॉर्थ है ना, तो यहाँ 90 डिग्री नॉर्थ पे हमारा नॉर्थ पोल है, तो ये 90 से 60 और कम जाएंगे, 66 और कम जाएंगे, 23, फिर फाइनली हमारा जीरो हो जाएगा। अब अगर हमें यहाँ का पता करना है तो यहाँ पे कैसे होगा, यहाँ पे कैसे होगा, यहाँ पे ऐसे करते करते वन टू थ्री फोर पहुंचते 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 twenty three and half degree south आ जाएगा। फिर यहाँ पे थोड़ा और आगे बढ़ेंगे, 53, 54 ऐसे करते करते यहाँ पे आ जाएगा, हमें मिल जाएगा 66। क्या हमें 66 मिल जाएगा? हाँ। फिर साउथ पोल में ऐसे आते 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 यहाँ पे हमें मिल जाएगा, यहाँ पे हमें मिल जाएगा 90 degree south, ninety three, ninety degree south pole हमें मिल जाएगा। क्योंकि ये जो मेन पॉइंट्स है, ये जो मेन पॉइंट्स है ना, यहाँ पे इसको रेड से करते हैं, ये जो मेन पॉइंट्स है ये हमारे नॉर्थ एंड साउथ पोल के पॉइंट्स हैं, और नॉर्थ और साउथ पोल हमारा कैसा है, 90 90 डिग्री पे रहेगा, ये ध्यान रखना। नॉर्थ एंड साउथ पोल हमारा 90 90 पे रहेगा, इक्वेटर हमारा 0 डिग्री पे रहेगा, ठीक है। बाकी ये जो हमें पॉइंट्स मिले हैं हमें याद रखना, आर्कटिक सर्कल हमें, क्योंकि हम थोड़ा नीचे आए, 90 के नीचे आए थोड़ा, तो हमें 66 एंड हाफ डिग्री पे मिलेगा। देन और थोड़ा नीचे आए तो हमें यहाँ पे 23 हाफ डिग्री पे क्या मिलेगा, हमें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मिल जाएगा। देन इक्वेटर जीरो पे आ गया, ये जीरो हो गया। अब यहाँ से गिनती शुरू करेंगे, यहाँ पे साउथ पोल क्या है, 90 पे पहुंचा, जैसे वो 90 पे था, किसी के साथ कोई पार्शियलिटी नहीं, सब एक जैसा है। ऐसे ही अंटार्कटिक सर्कल आपको मिलेगा 66 एंड हाफ डिग्री पे, फिर आपको tropic of Capricorn 23 and half degree south पे मिलेगा, फिर ये जीरो आ गया। इससे आपको एक चीज समझ में आई कि अगर आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न की बात करें तो दोनों का सेम है, twenty three, twenty three degree half है, साढ़े तेईस, साढ़े तेईस दोनों का हाफ है, मतलब बराबर है। बट ये कैंसर जो है ऊपर है, इक्वेटर के ऊपर है, तो नॉर्थ आ गया, और जो कैप्रिकॉन है वो नीचे है इक्वेटर के, तो वो साउथ में आ गया। बाकी दोनों की जो डिग्रीज है आप देख रहे हैं सेम है, twenty three twenty three degree half मतलब सेम है। ऐसे अगर हम बात करें आर्कटिक सर्कल की तो और अंटार्कटिक सर्कल की, तो इन दोनों का भी सेम है, साढ़े छियासठ इसको बोलते हैं, sixty six point five and sixty six and half, इसका भी सेम है sixty six and half degree, but ये इक्वेटर के ऊपर है कौन, आर्कटिक, तो इसको नॉर्थ बोलेंगे, और अंटार्कटिका जो है किसके नीचे, अंटार्कटिक हमारा जो सर्कल है वो इक्वेटर के नीचे है, तो ये साउथ हो जाएगा। बट ये चीज नोटिस करी ना, ये दोनों सेम सेम है और ये दोनों की डिग्री सेम सेम है, तो ये इसके थ्रू आप इजिली याद कर सकते हैं। ये क्या है, ये हमारा बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार फिर से देखते हैं। हाँ बहुत अच्छे से देखिए, इक्वेटर क्या है, जीरो डिग्री जो है पे है हमारा इक्वेटर, ना नॉर्थ ना साउथ, जीरो डिग्री पे। जहां हम बात करते हैं नॉर्थ पोल की, तो नॉर्थ पोल हमारा 90 डिग्री नॉर्थ में है। साउथ पोल की बात कर रहे हैं तो साउथ पोल हमारा 90 डिग्री साउथ पे। इंपॉर्टेंट पैरेलल्स की बात करें तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ रहेगा, हमें मिलेगा नॉर्थ पे। कौन सी डिग्री, कितनी डिग्री उसकी रहेगी, 23 हाफ डिग्री रहेगी उसकी, ठीक है। सेम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की रहेगी, twenty twenty three half degree रहेगा, but tropic of Cancer equator के ऊपर है तो नॉर्थ बोलेंगे, और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन इक्वेटर के नीचे है तो साउथ बोलेंगे, ठीक है। Then same with Arctic circle, ये ऊपर है इक्वेटर के तो इसको 66 एंड हाफ जो है नॉर्थ बोलेंगे, और अंटार्कटिक सर्कल क्योंकि इक्वेटर के नीचे है इसको 66 एंड हाफ क्या बोलेंगे, इसको साउथ बोलेंगे। तो ये क्या है, ये हमारे important parallels of what, latitudes है। इन्हें अच्छे से देख लीजिए, क्या कर लीजिए, इन्हें बहुत अच्छे से देख लीजिए। इमेज को भी नहीं समझ में आए, थोड़ा बहुत भी डाउट रहता है, एक दो बार देखिए और रीड करिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो क्या कर दो, फटाफट से लाइक कर दो, फटाफट से क्या कर दो भाई, लाइक करके मुझे बता दो कि समझ में आ गया है। इसी के साथ आपका जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स, जो पैरेलल्स हैं लैटिट्यूड्स के, वो एंड होता है। आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा कि कितने इंपॉर्टेंट जो है पैरेलल्स है हमारे लैटिट्यूड के, जो हमें पता होना ही चाहिए, आगे भी हमारे काम आते हैं, ठीक है। तो लाइक करिए, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं, एप्लीकेशन पे देख सकते हैं, वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये कुछ हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course और स्पोकन इंग्लिश कोर्सेज आपको अच्छी क्वालिटी में और कैसे 100% फ्री अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और क्या नहीं भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.